खिलाडियों के प्रतिवा को निखारने और उनका मनोवल बढ़ाने के लिए जिला हमिरपुर स्कूली खेल संगठन के एक नई पहल करने जा रहा है जिसमें इस वर्ष राज्य स्तरी प्रत्योगता में अच्छा प्रदर्शन करने बाले बच्चों को समानित किया जाएगा संगठन द्वारा स्कूल के उन अध्यापकों को भी समानित किया जाएगा जिनोंने बच्चों को इसकाबिल बनाया है इसके साथ ही स्कूल के प्रदानचारिक को भी समानित किया जाएगा राजियों और रास्टे स्तर की प्रत्योकताओं में बहतरीन प्रदर्शन करने वाले खिलाडियों को हमिल पर स्कूली क्रीडा संगठन द्वारा समानित किया जाएगा ये पहला अपसर है जब संगठन द्वारा खिलाडियों को प्रोतसाहित करने के लिए निरने लिया गया है इससे उमीद जिताई जा रही है कि दूसरे बच्चे भी खिलों के पती दिलस्पी दिखाते हुए बहतरीन परदर्शन करने के लिए लाला इत होंगे स्कूल के रसंगठन द्वारा राज के वरिष्ट माद्यमिक पारशाला डिड्मी टिकर में समाज समारो फरवरी महा की दूसरे सप्ता में आयोजित किया जाएगा जिसमें जिला हमिरपूर के 63 खिलाडियों ने राजेस्टर पर भैतरीन परदर्शन कर मैडल वो प्रथम द्यूतियव तितिये स्थान प्रापत किया है ऐसे हुनहार खिलाडियों को सम्मानित किया जा रहा है वहीं इस बर्ष रास्टिस तर पर 29 खिलाडी हिमाचर परदेश का प्रतिनित्व करेंगे उन्हें भी सम्मानित किया जाएगा ADPO हमिरपूर राजिंदर शर्मा ने कहा कि ये पहला मौका है जब जिला के खिलाडियों को सम्मानित किया जा रहा है और इस बर्ष जो खिलाडी रास्टिस तरिये परतियोगता में प्रतिनित्व करेंगे उन्हें भी सम्मानित किया जाएगा चला के लिए गौरभ हासल किया है गोई ना कॉइश्थान प्रत्म दुत्यों तित्यim पाया है इसके साथ साथ जिन खिलाडियों को तेया है उन्हें ओर शोरं मुख्या घंडमीक पारसाला इसके साथ साथ जिन प्रसीशन ने इन खिलाडी को त्यार किया है उन्हें लिए और सूरे मुख्या है एड़ मास्टर प्रिंसिपल्स को भी समानित किया जाएगा मुझे लगता है कि इस प्रकार के प्रयासों से जिला के खिलाडियों का मेंवर बढ़ेगा और ना के उन खिलाडी पर सिक्षक भी स्कूलों के जो डिपी पीटीज हैं वो भी कड़ी मेनत करके हमारे इस जिला से अच्छे खिलाडी तियार करेंगे आने वारे समय में इस तरह की प्रोग्राम जो है खिलाडियों के मनबल बढ़ाने के लिए उसमें इसमें पर किये जाएंगे और जिस से जो खिलाडी हैं अमरे जिला हमित पर के वो परदेश में अच्छा स्थान हासिल करें और वो इस खिल के मादियों से आने वारे समय में रोज़का अपर करें